नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम आशीष और आप सभी का हमारे इस न्यू वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों कभी-कभी आपने देखा होगा कि आप अपना फ़ोन जो है अपडेट करते हैं, मोबाइल को अपडेट करते हैं या फिर किसी वजह से सेटिंग ख़राब हो जाती है तो आपके मोबाइल में इस तरीके से कलर की प्रॉब्लम हो जाती है, colour inversion problem हो जाती है जो बहुत ही बेकार लगती है। इससे क्या है, लोगो जो है काफ़ी अच्छा नहीं दिखता है और बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं। तो सारा कुछ डिटेल्स में बात करेंगे, कैसे आपको सही करना है सब कुछ मैं बताऊंगा। लेकिन आपको वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं। आपने अभी तक मेरे चैनल वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ चैनल वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल को भी आप हमारे सब्सक्राइब जरूर के लिए साथ में नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पे ऑन कर दीजिए। इतना करने के बाद इस वीडियो को आपको शेयर कर देना है, WhatsApp, Facebook, Instagram, ShareChat, Snapchat सभी जगह शेयर कर दीजिए। शेयर करने के बाद एक प्यारा सा कमेंट जरूर कर दीजिएगा। कमेंट में लिखिएगा मोबाइल स्क्रीन प्रॉब्लम। यहाँ पर आपको कमेंट में लिखना मोबाइल स्क्रीन प्रॉब्लम, ये आपको लिख देना है कमेंट में, जिससे कि मुझे पता चल जाए कि आप लोग जो हैं कि किस लिए वीडियो को देखें, स्क्रीन प्रॉब्लम लिख देना है। अब दोस्तों यहाँ पर देखें कितनी बेकार सी लग रही है ये चीज़। तो यहाँ पर मैं आपको फुल सेटिंग में बताऊंगा कि आपको ये कैसे सही करना है। तो दोस्तों बेसिकली होता क्या है कि जब हम अपना मोबाइल सेट अपडेट करते हैं तो कुछ सेटिंग्स जो होती हैं वो ऑटोमेटिक ऑन हो जाती हैं, तो उन्हीं सेटिंग्स को हमें सही करना है। तो इसके लिए सबसे पहले हमें जाना कहाँ है, अपने सेटिंग वाले आइकन पे जाएंगे। तो सेटिंग वाले आइकन पे जैसे ही जाएंगे फिर इसके बाद कुछ इस तरीके से इंटरफेस खुल के आएगा। आपका जो भी मोबाइल हो, अगर एम आई का मोबाइल है तो आप इस तरीके से कर सकते हैं। स्क्रॉल करते हुए आएंगे, आपको एक एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा। एडिशनल, एडिशनल सेटिंग में आ जाएंगे तो नीचे स्क्रॉल करते हुए आएंगे, आपको एक एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे जर्नल, विजन, हियरिंग, फिजिकल, इस तरीके से बहुत सारे ऑप्शन आएंगे। तो आपको विजन वाले पे जाना है, क्योंकि विजन वाले पे कलर का प्रॉब्लम होता है, तो विजन वाले पे जाना है। जब विजन वाले पे जाएंगे तो स्क्रॉल करते हुए नीचे आएंगे और यहाँ पर दोस्तों colour inversion का प्रॉब्लम है एक ऑप्शन, ये देखिए बाय डिफ़ॉल्ट ऑन हो जाता है। जब आप अपडेट करते हैं तो ये ऑन हो जाता है, तो आपको इसको ऑफ कर देना है। जैसे ऑफ कर देंगे दोस्तों देख सकते हैं कि ये सारा चीज़ सही हो गया। ये जैसे ऑन हो जाता है गड़बड़ हो जाता है, इसको आप ऑफ कर देंगे। ऑफ करने के बाद यहाँ पर बैक कर लीजिए। बैक करने के बाद दोस्तों आप देखेंगे आपके सारा चीज़ जो है वो सही हो गया, सब कुछ वापस हो गया। तो अगर दोस्तों आपके मोबाइल में कोई भी कलर प्रॉब्लम हो जाती है तो आप इस तरीके से आप सही कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए हमारे चैनल को, साथ में नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पे ऑन जरूर कर लीजिए। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching my video. जय हिंद, वंदे मातरम।